नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में सामान्य ज्ञान के कुछ चुनिंदा प्रश्न पूछे गए हैं जो किसी भी प्रतियोगी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और उन प्रश्नों के उत्तर यदि आपको पहले से ही पता है तो कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताएं और यदि नहीं पता है तो एक बार आंसर देने की कोशिश जरूर करें। तो चलो शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, इंटरपोल की स्थापना कब हुई थी? तो बताइए दोस्तों, इंटरपोल की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1923। दोस्तों यदि हम इंटरपोल की बात करें तो इंटरपोल एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसका उद्देश्य पुलिस सहयोग और अपराध को नियंत्रण करना है। इसकी स्थापना 1923 ईस्वी में हुई और इसका मुख्यालय लियोन शहर में है। और दोस्तों लियोन शहर जो है वह फ्रांस देश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार को किसने पूरा किया? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शमसुद्दीन इल्तुतमिश। दोस्तों कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था और शमसुद्दीन इल्तुतमिश ने ऐबक के बाद दिल्ली की गद्दी पर बैठा, जिसने कुतुब मीनार में तीन मंजिलें जुड़वाई थी। और कुतुब मीनार में आग लगने के बाद इसका पुनर्निर्माण जो कराया था वह कराया था फिरोज शाह तुगलक ने। तो दोस्तों एग्जाम में यह प्रश्न किसी भी तरह से पूछा जा सकता है कि कुतुब मीनार को पूरा किसने किया, तो यह किया था ऑप्शन बी शमसुद्दीन इल्तुतमिश ने। और यह भी पूछ सकता है कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने किया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और दोस्तों एग्जाम में यह भी पूछ सकता है कि कुतुब मीनार का पुनर्निर्माण किसने किया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Firoz Shah Tughlaq. Next question है, भारत में राष्ट्रीय आपात लागू करने का अधिकार किसे प्राप्त है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राष्ट्रपति। भारत में राष्ट्रीय आपात लागू करने का अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई थी? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चौदह है। प्रथम लोकसभा चुनाव में चौदह राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संसद में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन होता है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विपक्षी दल का नेता। भारतीय संसद में लोक लेखा समिति का अध्यक्ष विपक्षी दल का नेता होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलमाटी बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर बना हुआ है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कृष्णा नदी पर। अलमाटी बांध निम्नलिखित में से कृष्णा नदी पर बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1417 ईस्वी में बहमनी राज्य का दौरा करने वाला यात्री कौन था? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अथनेसियस निकितिन। 1417 ईस्वी में बहमनी राज्य का दौरा करने वाला यात्री अथनेसियस निकितिन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीत गोविंद गीति काव्य के कवि कौन हैं?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option B Jaydev. Next question है, चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शैव धर्म। चोल राजाओं ने शैव धर्म को संरक्षण प्रदान किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के पुरावशेष कहाँ पर पाए जाते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हम्पी। विजयनगर साम्राज्य के पुरावशेष हम्पी पर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में पल्लव राजाओं की राजधानी थी। तो बताइए दोस्तों, निम्नलिखित में पल्लव राजाओं की राजधानी कौन सी थी? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Kanchipuram. Next question है, सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से स्थानांतरित की थी। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दौलताबाद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट को राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है? दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अकबर। अकबर मुगल सम्राट को राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक का द्वादश शिलालेख क्या आदर्श प्रस्तुत करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए धार्मिक उदारता का। अशोक का द्वादश शिलालेख धार्मिक उदारता का आदर्श प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा कौन सा तत्व बहुतायत से पाया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हीलियम। सूर्य की सतह पर हाइड्रोजन के अलावा दूसरा तत्व हीलियम है जो बहुतायत में पाया जाता है। दोस्तों यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और हमारे YouTube channel gkright को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों सब्सक्राइब के बराबर में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी दबा देना ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके।